हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दोस्तों दो बहुत ही कमाल के बजट स्मार्टफोन्स। एक है नोकिया की तरफ से जो नोकिया ने लेटेस्ट लॉन्च करा है C12 Pro, C12 Pro दोस्तों ये आपको मिलता है नोकिया का साढ़े सात हज़ार का, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में। और दूसरी तरफ इससे पंद्रह सौ रुपये महंगा नौ हज़ार में रियलमी ने अपना फ़ोन लॉन्च करा है Narzo N53। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि आपको नोकिया का स्मार्टफोन खरीदना चाहिए जो C12 Pro है या फिर नार्जो लेना चाहिए। तो जानने के लिए एंड तक जरूर देखिएगा और एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिए दोस्तों वीडियो को। चलिए देखते हैं साढ़े सात हज़ार में नोकिया के साथ क्या क्या मिलता है। तो अनबॉक्स करते ही सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है। इसके बाद मिनी बॉक्स के अंदर आपको अलग से बैटरी दी गई है, मतलब बैटरी इसकी निकाल सकते हैं, मतलब क्या ही आज के ज़माने में ऐसी बिल्कुल भी चीज़ देखने को नहीं मिलती। इसके बाद एक कवर और कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं। एक मिल जाती है दोस्तों micro USB cable, type C cable इसके साथ आपको नहीं मिलती, तो ये मुझे छोटी सी कमी लगी इसके अंदर। लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में चार्जर। अब बिल्ड क्वालिटी तो इस चार्जर की काफ़ी बढ़िया है क्योंकि ये नोकिया का चार्जर है और नोकिया की बिल्ड क्वालिटी को लेकर तो दोस्तों हमें हमेशा से ही बचपन से ही भरोसा है। मतलब बिल्ड क्वालिटी क्या होती है तो सबको नोकिया ने सिखाया है। आज के महंगे महंगे आईफोन्स भी क्या मजबूत होंगे जो दोस्तों नोकिया के कीपैड फ़ोन्स हुआ करते थे। चलिए अब देखते हैं दोस्तों अगर आप पंद्रह सौ रुपये ज़्यादा खर्च करते हैं तो रियलमी के साथ क्या क्या मिलता है Narzo N53 के साथ। तो अनबॉक्स करते ही सबसे पहले एक मिनी बॉक्स और उसके बाद जो है कुछ यूज़र मैनुअल, एक कवर मिल जाता है ज़्यादा बेटर क्वालिटी में। इसके बाद मिल जाता है फ़ोन एक रैपर के अंदर, टाइप सी केबल दी गई है तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, इसके साथ आपको टाइप सी केबल मिल जाती है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में सुपर वूक चार्जर। अब चार्जर आपको नॉर्मल नहीं मिलता, फास्ट भी दिया गया है और दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया भी मिल जाता है तैंतीस वॉट का। मतलब दोस्तों नौ हज़ार के बजट में जो है आपको अट्ठारह वॉट के चार्जर भी देखने को नहीं मिलते और नार्जो के साथ आपको जो है N53 के साथ दिया गया है तैंतीस वॉट का, तो ये चीज़ तो बहुत ही कमाल की है। भले ये पंद्रह सौ रुपये महंगा है लेकिन दोस्तों बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो क्वालिटी वाइज नार्जो के साथ ही आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं। थोड़े से पैसे तो ज़्यादा खर्च होंगे लेकिन क्वालिटी वाइज ये चीज़ काफ़ी बढ़िया, टाइप सी केबल भी है, चार्जर भी बहुत फास्ट है। डिज़ाइन के बारे में बात करें तो दोस्तों कलर तो नोकिया का भी आपको क्या ही कमाल का मिलता है, आप देख सकते हैं बहुत ही प्रीमियम लग रहा है। और दूसरी तरफ दोस्तों इसका जो है Narzo N53 का तो कहना ही क्या है, ये तो पूरा आईफोन ही बना दिया पूरा रियलमी ने। बैक साइड पर तीन कैमरे जो है कुछ इस तरीके से दिए गए हैं, हालांकि दो कैमरे तीसरी फ्लैश लाइट है, लेकिन बिल्कुल आईफोन 13 प्रो 14 प्रो वाला डिज़ाइन है बिल्कुल सेम, तो कुछ इस तरीके से आपको मिल जाता है। कलर वगैरह वैसे आपको नोकिया के अंदर भी अच्छा मिलता है। बाकी दोस्तों ज़्यादा लेटेस्ट डिज़ाइन आपको मिल जाता है रियलमी के Narzo N53 के अंदर। वैसे मुझे पर्सनली जो कलर अच्छा लग रहा है वो नोकिया के C12 Pro का अच्छा लग रहा है, कलर बहुत ही क्लासिक है इसका। और दूसरी तरफ जो दोस्तों जो आपको पैटर्न मिलता है Narzo N53 के अंदर आईफोन वाला, ये तो बिल्कुल ही नेक्स्ट लेवल लगता है। मतलब कवर लगाने के बाद तो बिल्कुल आईफोन ही बन जाएगा ये। एक डेढ़ लाख रुपए खर्च करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है अगर आपको चमकाने के हिसाब से फ़ोन लेना है तो ये बहुत कमाल का है। अब आपको दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लग रहा है दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे दोनों के अंदर आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है तो स्क्रैचेस वगैरह नोकिया पे भी एकदम नहीं आएंगे। काफ़ी बढ़िया क्वालिटी में डिज़ाइन है और कैमरे का डिज़ाइन भी काफ़ी यूनिक मिल जाता है। बाकी एक ही कैमरा दिया गया है बैक साइड पर। दूसरी तरफ दोस्तों आपको जो है Narzo N53 के अंदर आपको जो है दो कैमरे मिल जाते हैं कुछ इस तरीके के पैटर्न में, और बैक साइड पे क्वालिटी भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है इसके अंदर भी।
मुझे थोड़ा ज़्यादा बढ़िया लग रहा है Narzo N53, आपको किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो नोकिया के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है 6.3 इंचेस के आसपास, तो साढ़े छः इंच से थोड़ी सी और कम ही डिस्प्ले इसके अंदर आपको मिलती है, तो काफ़ी कॉम्पैक्ट बन जाता है ये फ़ोन, एक हाथ से चलाने में आपको कम दिक्कत होगी। दूसरी तरफ दोस्तों Narzo N53 के अंदर आपको साढ़े छः इंच के आसपास डिस्प्ले दी गई है, तो डिस्प्ले साइज़ को लेकर नार्जो ज़्यादा बड़ा है। इसके अलावा दोस्तों क्वालिटी देख लेते हैं कि इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है। तो यूज़र इंटरफेस दोनों के अंदर आपको कुछ इस तरीके से दिया गया है दोस्तों, आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ आप स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। नोकिया के अंदर आपको नॉर्मल 60 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है, लेकिन नार्जो के अंदर आपको मिल जाता है दोस्तों 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट। तो ये चीज़ इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। बाकी दोस्तों यूज़र इंटरफेस को लेकर नोकिया थोड़ा सा ज़्यादा बेटर है, इसके अंदर आपको जो है काफ़ी क्लीन यूआई मिल जाता है, फालतू की एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस बिल्कुल भी नहीं दी गई। इसके अलावा दोस्तों दोनों की डिस्प्ले के अंदर आपको नॉच वाला डिज़ाइन दिया गया है, लेकिन Narzo N53 के अंदर आपको मिनी कैप्सूल भी मिल जाता है। चार्जिंग पर लगाने पर नोटिफिकेशन आपको चार्जिंग के अंदर ही मतलब नॉच के अंदर ही देखने को मिलेगी, वहीं पे स्टेटस आपको मिल जाएगा चार्जिंग का। तो ऐसी सी कुछ सीन इसके अंदर आपको देखने को मिलता है। बाकी डिस्प्ले की क्वालिटी अगर हम कंपेयर करें दोनों की बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके, तो नोकिया से ज़्यादा बढ़िया डिस्प्ले की क्वालिटी आपको वैसे जो है रियलमी के अंदर दी गई है। कलर्स वगैरह जो है इसकी ब्राइटनेस ज़्यादा अच्छी है, तो डिस्प्ले के साइज़ में, डिज़ाइन में, नॉच के साथ मिनी कैप्सूल भी है और क्वालिटी भी ज़्यादा बेटर दोस्तों आपको Narzo N53 के अंदर ही मिलती है। सिम की ट्रे नार्जो में लेफ्ट साइड पर दी गई है। नोकिया का बैक पैनल जो है ढक्कन हट जाएगा दोस्तों, अंदर की तरफ सिम लगेंगे। टाइप सी पोर्ट नोकिया में नहीं दिया गया, फिंगरप्रिंट स्कैनर भी इसमें नहीं मिलता, नार्जो के अंदर आपको साइड में मिल जाता है। ऊपर से देखेंगे तो हेडफोन जैक नोकिया में ऊपर की तरफ दिया गया है, नार्जो में आपको नीचे की तरफ मिलता है। Nokia C12 Pro के अंदर आपको दोस्तों एंड्रॉइड का 12 वर्जन दिया गया है, लेकिन Narzo N53 के अंदर आपको एंड्रॉइड का 13 वर्जन मिल जाता है। तो इस चीज़ में दोनों जो हैं थोड़ा सा ज़्यादा बेटर आपको मिल जाता है नार्जो। उम्मीद करते हैं नोकिया के अंदर भी आपको अपडेट जल्दी देखने को मिले मिल जाएगा दोस्तों, तो उस चीज़ को लेकर आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। इसी के साथ दोस्तों दोनों को रीस्टार्ट करते हैं, देखते हैं कौन सा फ़ोन जो है ज़्यादा फास्ट ऑन होता है। बाकी दोनों ही फ़ोन्स के अंदर आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो इस चीज़ में नोकिया का C12 Pro काफ़ी बढ़िया, पंद्रह सौ रेट भी कम है इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज Narzo N53 के बराबर दी गई है। तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, कम रेट में रैम और स्टोरेज आपको Narzo N53 के बराबर मिल जाती है। वैसे दोनों के अंदर आपको प्रोसेसर जो मिलता है वो ज़्यादा बेटर मिलता है Narzo N53 के अंदर। अगर आप एक थोड़े बहुत हैवी यूज़र हैं, जैसे आपको गेम वगैरह खेलने हैं, मल्टीटास्किंग करनी है, तो नार्जो के अंदर दोस्तों आपको जो प्रोसेसर मिलता है वो ज़्यादा बेटर मिल जाता है। यूनिसॉक का टाइगर T612, तो परफॉर्मेंस को लेकर यही ज़्यादा बेटर है और रीस्टार्ट टेस्ट में भी आप देख सकते हैं यही विनर रहा। नॉर्मल यूज़ के अंदर नोकिया में भी आपको दिक्कत नहीं होगी, लेकिन दोस्तों फिर भी ओवरऑल जो ज़्यादा फास्ट है इन दोनों में वो आपको Narzo N53 ही मिलता है। कुछ एप्लीकेशंस भी मैं आपको दोनों के अंदर एक साथ ओपन करके दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से आपको स्पीड देखने को मिलती है। डायलर मैंने ओपन किया, N53 में पहले ओपन हुआ। मैसेजेस ओपन करें दोस्तों, ये भी N53 के अंदर पहले ओपन हुए। इसी के साथ दोस्तों गूगल क्रोम ओपन कर लेते हैं, ये भी N53 के अंदर पहले ओपन हुआ।
कैमरा ओपन कर लेते हैं तो ये भी आपको जो है स्पीड कुछ इस तरीके से देखने को मिलती है। N53 दोस्तों आपको ज़्यादा फास्ट मिलता है हर चीज़ में। बाकी बैक साइड पर मेन कैमरा एट एम का दिया गया है दोस्तों C12 Pro के अंदर, और फिफ्टी एम का मेन कैमरा मिलता है Narzo N53 के अंदर। परफॉर्मेंस आपको रेट के हिसाब से दोनों के अंदर नॉर्मली मिलती है। मैं आपसे यही कहूँगा अगर आपको कैमरे की वजह से स्मार्टफोन खरीदना है तो आप जो है नौ दस हज़ार के बजट में और दूसरे स्मार्टफोन्स भी देख सकते हैं, ज़्यादा बढ़िया आपको मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों नोकिया के अंदर आपको चार हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है, Narzo N53 के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है। बैटरी बैकअप नोकिया के अंदर भी एक दिन का आराम से मिल जाएगा, लेकिन दोस्तों और भी ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगा नार्जो में। और इसके साथ आपको चार्जर भी ज़्यादा फास्ट दिया गया है थर्टी थ्री what का बॉक्स के अंदर ही। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं दोनों में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको दोनों में से कौन सा ख़रीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो देखिए अगर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी बढ़िया चाहिए तो Narzo N53 ज़्यादा बढ़िया है। इसके अंदर आपको मिनी कैप्सूल भी मिल जाता है, डिस्प्ले का साइज़ भी ज़्यादा बेटर है, क्वालिटी भी ज़्यादा अच्छी दी गई है, ब्राइटनेस ज़्यादा है, कलर्स वगैरह ज़्यादा बेटर है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो वो भी आपको थोड़ा बेटर वैसे नार्जो के अंदर ही मिलता है, तो ये थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है, ज़्यादा महंगा स्मार्टफोन लगता है देखने में। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको battery charger type C cable बढ़िया चाहिए तो ये खूबी भी नार्जो में ज़्यादा बढ़िया है, और इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर भी मिल जाता है। परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए तो वो भी आपको Narzo N53 के अंदर ज़्यादा बढ़िया मिलती है, स्पीड वगैरह इसके अंदर ज़्यादा अच्छी है। तो लगभग सारी खूबियों में दोस्तों Realme का Narzo N53 ज़्यादा बढ़िया है। मैं आपसे यही कहूँगा अगर आपको दोनों में से कोई सा एक खरीदना है तो Realme का Narzo N53 खरीदिएगा दोस्तों, यही आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। भले ये पंद्रह सौ रुपये महंगा है, लेकिन दोस्तों एक बार फ़ोन खरीदना है तो पंद्रह सौ रुपये महंगा तो है, लेकिन क्वालिटी में ज़्यादा बढ़िया है। अब दोस्तों अगर आपको जो है जल्दी फ़ोन चेंज करना है साल छः महीने के अंदर ही, तो आप नोकिया का C12 Pro भी ले सकते हैं। बाकी क्वालिटी वाइज अगर आपको स्मार्टफोन बढ़िया चाहिए, इन दोनों में से कोई सा लेना है तो Realme का Narzo N53 ज़्यादा कमाल का है। आपको दोस्तों दोनों में फिर भी कौन सा अच्छा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं करा रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर करेगा Whatsapp पर, फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।